अस्सलाम वालेकुम गर्ल्स। आज हम लोग एक्सरसाइज 7.4 का क्वेश्चन नंबर वन कर रहे हैं। एक्सरसाइज 7.4 के फोर पार्ट्स हैं और उसमें डिफरेंट प्रोपोर्शनल फाइंड आउट करने हैं। और अब ये फॉर्मूला मैं आपको बार बार बता चुकी हूँ, product of extreme is equal to product product of means वाला, और इसके वर्ड प्रॉब्लम्स भी सॉल्व कर दिए और ये एक शॉर्ट सी एक्सरसाइज है जिसमें हम वैल्यूज़ फाइंड आउट करेंगे पहले एक्स की, फिर उसके बाद हम फोर्थ प्रोपोर्शनल और थर्ड प्रोपोर्शनल मालूम करेंगे। तो हर एक्सरसाइज के फोर फाइव सम्स हैं, हर एक्सरसाइज के पार्ट के फोर फाइव सम्स हैं। तो एक्सरसाइज सेवन पॉइंट फोर के फोर पार्ट्स हैं। फर्स्ट पार्ट मैं भी सॉल्व करके आपको बता रही हूँ, उसके टू थ्री क्वेश्चंस और बाकी आप खुद सॉल्व कीजिएगा क्योंकि सारे एक ही मेथड से सॉल्व होंगे और बहुत सिंपल सा मेथड है। Find the value of x in the following proportions. अब हमारे पास two is to three equal to four is to x है, ठीक है। Two is to three, four is to x. अब आपको पता होता है ये वाला साइड और ये साइड इक्वल होते हैं, ठीक है ना। प्रोपोर्शंस फाइंड आउट करनी है, कौन सी प्रोपोर्शन फाइंड आउट करनी है? फोर्थ प्रोपोर्शन यहाँ पर भी मालूम करना है, एक्स मालूम करना है, ठीक है। तो टू इज़ टू थ्री और फोर इज़ टू एक्स के लिए हम प्रोडक्ट ऑफ एक्सट्रीम जो हम लोग अभी तक फार्मूला यूज़ कर रहे थे वर्ड प्रॉब्लम्स में भी वो यूज़ करेंगे। प्रोडक्ट ऑफ एक्सट्रीम्स, एक्सट्रीम कौन से हैं? फर्स्ट एंड फोर्थ को एक्सट्रीम कहते हैं और सेकंड एंड थर्ड को मीन्स कहते हैं। तो फर्स्ट एंड फोर्थ टर्म जो हैं वो टू और एक्स हैं, तो टू मल्टीप्लाई बाय एक्स करेंगे। ये मैंने यहाँ पे आपकी याद रखने के लिए साइन लगा दिया, इसे लगाने की ज़रूरत नहीं होती, लेकिन आप लोगों को याद रखने के लिए मैं लगाती हूँ ताकि आपको पता चले इन दोनों को मल्टीप्लाई किया और इन दोनों को, वैसे तो एक्सट्रीम और मीन से भी पता चल जाएगा आपको। Two x multi is equal to, इस साइन को मैंने कहा था इसके लिए हम इक्वल लगा लेंगे। प्रोडक्ट ऑफ मीन्स की जगह मीन्स कौन कौन से, थ्री एंड फोर, तो मीन प्रोपोर्शनल हमने मल्टीप्लाई किए, two x is equal to three four ज़ा ट्वेल्व। अब एक्स चाहिए आपको तो टू यहाँ मल्टीप्लाई हो रहा है, इधर हम भेजेंगे इक्वल की दूसरी साइड डिवाइड हो जाएगा, टू वन ज़ा टू, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, एक्स सिक्स सिक्स। सिंपल, इसी फॉर्मूले से इसी तरह से बिल्कुल नेक्स्ट क्वेश्चन सॉल्व करना है। Three six three is to six and x is to eight, दो आपके पास रेशियोज हैं, इनका प्रोपोर्शन देखें थ्री सिक्स। अब आप सिंपली थ्री मल्टीप्लाई बाय एट करेंगे, product of extremes is equal to product of means में सिक्स इज टू ऐसे एक्स है तो यहाँ पर सिक्स मल्टीप्लाई बाय एक्स करेंगे, थ्री एट ज़ा ट्वेंटी फोर, सिक्स एक्स ज़ा सिक्स एक्स। अब हमें एक्स चाहिए, मैंने इसको इधर लिख लिया, अगर आप ना लिखें डायरेक्ट ये भी कर सकते हैं, x is equal to twenty four upon six, क्योंकि सिक्स मल्टीप्लाई हो रहा था एक्स के साथ तो हम हम इक्वल की दूसरी तरफ लेके जाएंगे तो डिवाइड हो जाएगा, साइन चेंज हो जाएगी, सिक्स वन ज़ा सिक्स, सिक्स फोर ज़ा twenty four, x is equal to four. अब ये आपके पास एक दो क्वेश्चंस मैंने किए हैं और इस पूरी एक्सरसाइज में सब इसी मेथड से हो रहे हैं, तो बाकी आप सॉल्व करें फाइव क्वेश्चंस जो इसके हैं, और फिर मैं इस पर इसके सेवन पॉइंट फोर के पार्ट टू पे मूव करती हूँ।